Good evening everyone, this is Minaxi_Bhoriya before you. देखिए आज हम करेंगे नाइन्थ क्लास का chapter number one, matter in our surrounding. जैसा कि आपको पता है हम छोटे-छोटे पार्ट बना लेते हैं चैप्टर के, तो ऐसा ही हम फर्स्ट पार्ट करेंगे आज इसका। अगर आप मुझसे साइंस या बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं तो TELEGRAM, इंस्टा, TWITTER या फेसबुक पेज है मेरा, आप फॉलो कर सकते हैं MinaxiEdu Point। ठीक है, TELEGRAM पे आपको पीडीएफ भी मिल जाते हैं। तो आज का टॉपिक हम शुरू करते हैं matter in our surrounding. देखिए matter क्या है, matter हमें अपने आसपास जितनी भी चीज़ें नजर आती हैं वो क्या है, matter है। चाहे इसमें हमारी पेन है, पेंसिल है, कॉपी है या फिर कोई भी चीज़ है, एयर है, फूड है, क्लाउड है या स्टार है, ये सब क्या है, matter है। कोई भी चीज़ जिसका कोई वॉल्यूम है या मास है, अगर वॉल्यूम है मास है तो वो स्पेस तो ऑक्यूपाई करेगी, तो वो क्या है, matter है। और matter पार्टिकल से बना होता है। किससे बना होता है, पार्टिकल से। तो आपको एक नंबर की डेफिनेशन अगर कोई पूछ ले कि व्हाट इज matter, तो आप बता देंगे कि कोई भी चीज जिसका अपना वॉल्यूम है, मास है और स्पेस को ऑक्यूपाई करती है वो क्या है, matter है। फिर आप एग्जाम्पल दे देंगे। अगर हम पहले की बात करें, इंडियन फिलोसफर थे जो कुछ ग्रीक फिलोसफर थे, तो उनके अकॉर्डिंग फाइव टाइप के जो फाइव एलिमेंट होते थे matter में, जो कि air, earth, fire, sky and water थे। लेकिन न्यू क्लासिफिकेशन की बात करें तो दो तरीके से क्लासिफाई किया गया है, फिजिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे और केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे। फिजिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे। केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे आपके जो केमिकल कंपोजिशन होती है किसी भी Matter में कि कितना कौन सा केमिकल प्रेजेंट है वो आता है। पूछ लिया जाए कि फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है matter की या फिर कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी क्या है matter की, तो आप क्या बताएंगे? जो matter है वो स्मॉल पार्टिकल से बना होता है और उनके बीच जो matter है उसके पार्टिकल के बीच में स्पेस होता है। इस चीज का पता कैसे करेंगे? देखिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं हम। हंड्रेड एम एल हमने एक वाटर लिया एक बीकर में, तो उसमें टू थ्री क्रिस्टल हमने क्या डाले, पोटेशियम परमैंगनेट के डाले। अब ये क्रिस्टल डालने की वजह से इसका कलर चेंज हो गया, आपको दिख रहा है। इसमें से हंड्रेड एम एल में से टेन एम एल हमने टेस्ट ट्यूब में निकाला और दूसरा जो हंड्रेड एम एल फ्रेश वाटर था उसमें डाल दिया। नेक्स्ट टाइम भी हम यही करते हैं, टेन एम एल उससे निकालते हैं टेस्ट ट्यूब की हेल्प से और हंड्रेड एम एल फ्रेश वाटर में फिर से डाल देते हैं, फिर टेन एम एल निकालते हैं और हंड्रेड एम एल फ्रेश वाटर में फिर से डालते हैं। तो हम कंटिन्यूअसली क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं कि कलर है उसका लाइट होता जा रहा है।
तो इस चीज से क्या पता चला, देखिए जैसे ये पार्टिकल्स थे किसके, वाटर के, ठीक है, इनके बीच में स्पेस था ये वाला, ठीक है, इन इधर ये एंटर कर जाएंगे, पोटेशियम परमैंगनेट के जो पार्टिकल हैं वो एंटर कर जाएंगे, मतलब कि स्पेस में एंटर कर गए। ये स्मॉल थे तभी तो एंटर कर गए, और इनके बीच में स्पेस था तभी वो वहां पे जाके टिक पाए। तो दोनों बातें प्रूव हो गई इस वाले एक्सपेरिमेंट से। ऐसे ही हम डेटोल की बात करें, स्मेल चेक कर सकते हैं। हमने एक कंटेनर जो बीकर था उसमें पहले डेटोल ज़्यादा डाला, उसमें स्मेल हमें बहुत ज़्यादा आ रही होगी, लेकिन हम जैसे जैसे उसकी कंपोजिशन कम करते जाते हैं, ten M L, ten M L निकाल के अगले कंटेनर में डालते जाते हैं, तो हमें स्मेल आनी कम हो जाती है। ऐसे ही सॉल्ट या शुगर का सॉल्यूशन जब हम बनाते हैं तो उसमें भी क्या देखते हैं कि हम उसे स्टर करते हैं पानी को, तो उसके पार्टिकल्स के बीच में जो सॉल्ट या शुगर के पार्टिकल हैं वाटर के पार्टिकल के बीच में जाके टिक जाते हैं, जिसकी वजह से आप जब पानी पीते हैं तो आपको ऐसा न, ऐसा फील होता है, कभी आपको नमकीन फील हो रहा है, कभी मीठा फील हो रहा है, कभी पानी का टेस्ट आ रहा है। नहीं, वो आपको एक कांस्टेंट टेस्ट देता है जिसमें आपको नमक भी फील होता है, मीठा भी फील होता है और पानी का भी टेस्ट आता है। ठीक है, अब हम आगे चल रहे हैं। अगली प्रॉपर्टी क्या है कि जो पार्टिकल है Matter के वो कंटिन्यूअसली मूव करते रहते हैं। इस चीज़ का कैसे पता करें? देखो हम पूजा करते हैं, पूजा करते हैं तो वहाँ पे धूप जो जलाई जाती है, मम्मी पूजा कर रही है, ठीक है, हम लेकिन हम दूर बैठे हैं, दूर बैठे हैं तो वहाँ से हमें स्मेल आ रही होती है अगरबत्ती की। वो किस वजह से? डिफ्यूजन की वजह से। कि डिफ्यूजन में हमने क्या पढ़ा है कि जहाँ पे हाई कंसंट्रेशन है वहां से लो कंसंट्रेशन की तरफ जाएगी, यही पढ़ा है ना। तो ऐसे ही जो पार्टिकल हैं धूप अगरबत्ती के, वो ट्रैवल करते हैं higher concentration to lower concentration. इससे हमें पता चलता है कि पार्टिकल हैं जो Matter के वो कंटिन्यूअसली मूव करते रहते हैं। ये डिपेंड करता है डेंसिटी पे कि कितनी ज़्यादा डेंस है कोई भी मटेरियल, उसके बेसिस पे डिपेंड करता है कि उसके पार्टिकल कितना मूव करेंगे। इसके लिए हमने दो एक एक्सपेरिमेंट करेंगे। हमने दो बीकर लिए, जिसमें एक में हमने इंक ड्रॉप डाली और एक में हमने हनी डाल दिया। ठीक है, पानी था बीकर में, एक में हमने इंक डाल दी और एक में हनी डाल दिया और उसे छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए, डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तो क्या देखेंगे, इंक है वो थोड़े टाइम के बाद अपने आप मिक्स हो जाती है, लेकिन हनी मिक्स तो होता है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं जितना कि इंक कम्प्लीटली मिक्स हो गई थी। आप देखोगे क्लॉट्स आपको बिल्कुल बेस में फिर भी नजर आएगा। अब अगर हमें इसको मिक्स करना है, हनी को मिक्स करना है, या तो हम उसे स्टर करेंगे, अगर हम उसे हिलाएंगे तो उसके पार्टिकल्स जैसे ये पास पास थे, इसके पार्टिकल्स में जैसे हमने हिलाने की कोशिश की इधर इधर, ऐसे ये हिलेंगे, ठीक है, इनके बीच में आएगी ना हमारी स्पून हुई या स्टेरर जो भी आपने लिया है, तो ये पार्टिकल थोड़ा दूर दूर हो जाएंगे, इसकी वजह से दूसरे पार्टिकल को स्पेस मिल जाएगा यहाँ आने का। अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो दूसरी चीज हम क्या करते हैं कि टेम्परेचर इंक्रीज कर देते हैं। इसके बाद भी अगर कोई चीज़ मिक्स नहीं हो पा रही है, शुगर मिक्स नहीं हो पा रही है, या हनी मिक्स नहीं हो पा रहा है, पानी जैसे बहुत ज़्यादा चिल्ड हो या फिर कोई भी रीज़न हो, तो हम क्या करते हैं उसको हीट करेंगे। ये पार्टिकल जैसे इतने क्लोज क्लोज थे, इसको हमने हीट दी, ये हमने हीट दे दी, ठीक है, हीट दे दी। हीट देने के बाद क्या होगा, ये पार्टिकल थोड़ा दूर दूर ट्रैवल करेंगे, दूर दूर ट्रैवल करेंगे तो सेम वही केस है, यहाँ पे पार्टिकल्स को दूसरे जैसे सॉल्ट या शुगर के पार्टिकल है उनको आने के लिए स्पेस मिल गया और वह आके यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएंगे। तो यही बताया गया, इसमें एग्जाम्पल दे रखा कि कोल्ड वाटर में कॉपर सल्फेट डाला या फिर हॉट वाटर में हमने पोटेशियम परमैंगनेट डाला तो कौन जल्दी डिसॉल्व होगा। तो ये टेम्परेचर पे ही डिपेंड करता है। देखो कोल्ड वाटर में अगर आप शुगर मिलाने की कोशिश करोगे तो नहीं मिलेगी, क्योंकि वो उसके पार्टिकल थोड़े क्लोज होते हैं, लेकिन जब हमने हीट दी तो पार्टिकल उसके दूर हो गए और उनको मिक्स होने के लिए इजी हो गया। चलो अब हम आगे चलते हैं। जो पार्टिकल है वो Matter के अट्रैक्ट करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। हम इसको भी एक एक्टिविटी के थ्रू जानते हैं। देखो फोक डांस होता है, फोक डांस में क्या करते हैं, एक दूसरे को पीछे से टाइटली पकड़ लेते हैं, और इधर आप देख रहे हैं ये दूसरी, इसमें इन लोगों ने एक दूसरे को अपने एक आर्म जो होती है उधर से तो नहीं पकड़ा, लेकिन जो पाम होती है उधर से पकड़ा है। फोक डांस में आर्म से करते हैं, एक दूसरे को पकड़ के रखते हैं, लेकिन इधर इन्होंने पाम से एक दूसरे को पकड़ा हुआ है। अगर हम इधर फोर्स लगाएं, हम इनको दूर करने की कोशिश करें, यहाँ जितनी हम फोर्स लगाएंगे क्या इतनी ही फोर्स हमें यहाँ लगानी पड़ेगी दूर करने के लिए? नहीं, क्योंकि जो इसने टाइटली पकड़ रखा वहां हमें ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी, और जिन्होंने थोड़ा दूर दूर से पकड़ रखा है वहां हमें कम फोर्स लगानी पड़ेगी। ये किस चीज़ पे डिपेंड किया? डेंसिटी, कि ये कितने ज़्यादा डेंस है, कि यहाँ पे पार्टिकल आपको दूर दूर नजर आ रहे हैं, इन पर्सन को हम पार्टिकल्स मान लेते हैं, ये पार्टिकल दूर दूर नजर आ रहे हैं तो कम फोर्स अप्लाई करनी पड़ेगी, लेकिन जहाँ पे पार्टिकल आपको पास पास नजर आ रहे हैं वहाँ पे आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करनी पड़ेगी। तो यही अट्रैक्शन डिपेंड करता है कि Matter किस काइंड का है, ठीक है, सॉलिड है, लिक्विड है या फिर गैस है। अब देखो मैंने आपको बताया सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये तीनों क्या है, स्टेट है Matter की। वैसे तो फाइव स्टेट होती है Matter की, आपके NCERT में भी फाइव दी गई है, लेकिन नाइन्थ स्टैंडर्ड में क्वेश्चन थ्री से ही पूछे जाते हैं, सॉलिड से, लिक्विड से या गैस से। लेकिन आप अगर किसी कॉम्पिटिटिव के लिए पढ़ेंगे तो आपको फाइव स्टेट पढ़नी है।
अब सॉलिड की प्रॉपर्टी क्या है? इसकी डेफिनेट शेप होती है और वॉल्यूम भी डेफिनेट होता है और इसकी डिस्टिंक्ट बाउंड्री होती है कि जो बाउंड्री ऐसे है, ये आइस क्यूब ऐसा है तो ऐसा ही रहेगा जब तक ये आइस है। इसका टेम्परेचर डिक्रीज कर दे, ये मेल्ट करने लग जाए तो इसकी चेंज हो जाएगी शेप, अदरवाइज शेप वही रहेगी। नेग्लिजिबल कंप्रेसिबिलिटी होती है। कंप्रेसिबिलिटी नेग्लिजिबल क्यों होती है? देखिए ये पार्टिकल्स बना रखे हैं, इसके बॉल से नजर आ रहे हैं ना आपको, ये ये पार्टिकल बना रखे हैं, ये बिल्कुल क्लोज क्लोज है। अब ये ऑलरेडी इतने क्लोज है तो क्या हम इसे प्रेस करके आउटसाइड फोर्स अप्लाई करके इसको और पास कर सकते हैं? नहीं कर सकते। इसलिए बोला जाता है कि नेग्लिजिबल कंप्रेसिबिलिटी होती है। कंप्रेस कर देंगे तो थोड़ा बहुत, वो भी जैसे स्पंज का केस है, रबर का केस है, तो इन केस में हम कंप्रेस कर सकते हैं। स्टोन को कंप्रेस करने की कोशिश करेंगे, हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। अब ये रिजिड भी होता है। रिजिड से क्या मतलब है कि हम इस पे फोर्स जब अप्लाई करेंगे इसे तोड़ने के लिए तो काफी ज्यादा फोर्स हमें अप्लाई करनी पड़ेगी, और जो क्योंकि इनके पार्टिकल के बीच में स्पेस बहुत कम होता है। अब डिफ्यूजन की बात करें, पार्टिकल के बीच में अट्रैक्शन ज्यादा है, पार्टिकल क्लोज है, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, जैसे कि फोक डांस में हमने देखा, तो ये डिफ्यूज होना थोड़ा मुश्किल होता है, नेग्लिजिबल डिफ्यूजन होता है इसका। इसके एग्जाम्पल की बात करें, पेन, पेंसिल, चॉक और डस्टर इसके एग्जाम्पल आ जाते हैं। अगर हम नेक्स्ट बात करें तो क्या आती है, दूसरी स्टेट है लिक्विड। लिक्विड में क्या होता है, इसमें फिक्स वॉल्यूम तो होता है कि हम एक लीटर दूध लेके आ रहे हैं तो वो एक लीटर ही रहेगा, लेकिन फिक्स शेप नहीं होती। शेप फिक्स होने ना होने का क्या मतलब है, जैसे हमने इसको ग्लास में डाला तो ग्लास जैसे शेप ले लेगी, किसी बाउल में डाला तो बाउल जैसे शेप ले लेगी, बोतल में डाल दिया तो बोतल जैसे शेप ले लेगी। तो इसकी फिक्स शेप नहीं है, तो इसकी बाउंड्री भी उसी अकॉर्डिंग चेंज हो जाती है जैसे कंटेनर में डाली गई है। अब क्या है, कंप्रेसिबिलिटी की बात करें, देखो इसके पार्टिकल है, ये पार्टिकल थोड़े आपको दूर नजर आ रहे हैं, अगर हम इसको प्रेस करें तो पार्टिकल पास आ जाएंगे, तो इसलिए ये थोड़ा कंप्रेसिबल होती है एज कंपेयर टू सॉलिड, और ये फ्लो कर सकती है, ये फ्लो कर सकती है और रिजिड नहीं होती। रिजिड मतलब इसमें अगर देखो हैमर मारेंगे हम, पानी में हैमर मारा हमने, दूध में हैमर मारा तो वो उसके अंदर चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम स्टोन पे हैमर मार रहे हैं तो वो उसके अंदर नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो रिजिड तो नहीं होता ये, लेकिन फ्लो कर सकता है। जैसे हमने यहाँ पे पानी डाला, यहाँ पे मान लो थोड़ा स्लोप है तो यहाँ से फ्लो करके नीचे की तरफ आ जाएगा। तो इसे डिफ्यूजन भी बोल सकते हैं एक तरीके से कि हायर कंसंट्रेशन टू अपनी लोअर कंसंट्रेशन आ गया, क्योंकि यहाँ पे पानी था ही नहीं और यहाँ पे इसे स्लोप मिल गया और ये ट्रेवल करके आ गया। जैसे मिल्क, जूस या फिर वाटर है, इसके एग्जाम्पल हैं। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट की, गैस की।
गैस में क्या होता है, ना तो इसकी डेफिनेट शेप होती है ना डेफिनेट वॉल्यूम होता है, ठीक है। जैसे कि हम इसे किसी सिलेंडर में डालते हैं तो सिलेंडर की शेप ले लेता है, बलून में डालते हैं तो बलून की शेप ले लेता है। इसकी बाउंड्री इसलिए फिक्स नहीं होती, हाईली कंप्रेसिबल होता है। बलून को हम कंप्रेस करते हैं, कंप्रेस हो जाता है ना इसलिए, तो वो हाईली कंप्रेसिबल होता है क्योंकि इसके पार्टिकल दूर दूर होते हैं। इस पे फोर्स अप्लाई करेंगे तो वो थोड़ा पास पास आ जाते हैं पार्टिकल्स, है कि नहीं। अब डिफ्यूजन की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा डिफ्यूज हो सकता है क्योंकि इनके पार्टिकल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही कम है। ये अट्रैक्शन पे डिपेंड करता है। देखिए, एक मैंने आपको हैमर का एग्जाम्पल बताया था कि हैमर को हम स्टोन पे मारेंगे वो उसकी रिजिडिटी पता चलती है कि वो उसमें से उसे ब्रेक करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी। लेकिन हम लिक्विड में अगर हैमर चला रहे हैं तो हमारे थोड़ा सा हमें हैवी फील होता है। जैसे हम एयर में हैमर को चला के देखें, ठीक है, तो हम स्मूथली इधर उधर घुमा सकते हैं उसे, ठीक है। लेकिन वाटर में हल्का सा हमें रिस्ट्रिक्शन पैदा होगा और स्टोन पे तो पूरा ही रिस्ट्रिक्शन पैदा होगा। और गैस के एग्जाम्पल की बात करें तो ऑक्सीजन हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई और नाइट्रोजन हो गई, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं। मैंने आपके लिए ये एक बनाया है टेबल। अगर आपको कभी भी किसी भी दो चीज़ों में कंपेयर करने के लिए बोला जाए तो आप इस तरीके से करेंगे कि पहले तो एक आपकी इसकी प्रॉपर्टीज़ लिखेंगे, प्रॉपर्टी लिखेंगे या फीचर लिखेंगे जिसके बेसिस पे आप क्लासीफाई कर रहे हैं, आप किस किस चीज़ को आप डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं ऊपर वो लिखेंगे। मतलब एक कॉलम आप एक्स्ट्रा बनाएंगे। हम तीजों, तीन चीज़ों को कर रहे थे, हमने एक प्रॉपर्टी के लिए एक्स्ट्रा बनाया। पहले मास के बेस पे, तो मास डेफिनेट होता है तीनों का, ठीक है। शेप की बात करें तो शेप सॉलिड की तो फिक्स होती है, ये लिक्विड कंटेनर वाली शेप ले लेता है और गैस भी कंटेनर वाली शेप ले लेती है। वॉल्यूम की बात करें तो सॉलिड में फिक्स होता है, लिक्विड में भी फिक्स होता है वन के जी, लेकिन टू के जी जितना भी के जी है, लेकिन गैस में ये इंडेफिनेट होता है, कोई फिक्स नहीं होता। कंप्रेसिबिलिटी की बात करें तो सॉलिड को हम कंप्रेस नहीं कर सकते क्योंकि उसके पार्टिकल क्लोज क्लोज हैं, ठीक है। इसको लिक्विड को थोड़ा हम कंप्रेस कर सकते हैं और गैस को बहुत ज़्यादा कंप्रेस कर सकते हैं। फ्लूइडिटी की बात करें, ये फ्लो नहीं कर सकती, फ्लो नहीं कर सकते सॉलिड, बह के चले चल, चले जाते हैं कहीं भी, नहीं जाते, लेकिन लिक्विड है वो फ्लो कर सकता है और गैस भी है वो फ्लो कर सकती है। रिजिडिटी की बात करें तो हाईली रिजिड है, ये लेस रिजिड है और इसमें रिजिडिटी बिल्कुल भी नहीं होती। हमने हैमर वाला एग्जाम्पल किया ना रिजिडिटी के लिए, ठीक है। अब डिफ्यूजन की बात करें तो डिफ्यूजन सॉलिड का होता ही नहीं है या फिर बिल्कुल ही स्लो होगा। अगर लिक्विड की बात करें तो ये थोड़ा फास्ट होता है और गैस की बात करें तो बहुत ज़्यादा फास्टली डिफ्यूज कर जाती है। स्पेस पार्टिकल के बीच में हमने शेप देखी थी, इसके पार्टिकल बिल्कुल पास पास होते हैं, है ना, और लिक्विड के पार्टिकल इससे कंपैरेटिवली थोड़ा दूर होते हैं।
और गैस की बात करें तो गैस के पार्टिकल तो बहुत ही ज़्यादा दूर दूर होते हैं ऐसे। अब इंटर पार्टिकल के बीच में जो स्पेस देखें, स्पेस देख लिया हमने, अब फोर्स देखें तो इनके पार्टिकल में फोर्स ज़्यादा मिलेगी क्योंकि एक साथ मिलके एकता में बल होता है तो इनमें ज़्यादा है। ये थोड़ा अलग-अलग तो रह रहे हैं लेकिन फिर भी एक दूसरे से इनका प्यार है कंपैरेटिवली, तो इसमें स्लाइटली वीक होते हैं ये। लेकिन गैस की बात करें तो ये तो एक दूसरे से बिल्कुल ही नाराज होकर दूर दूर बैठे हैं, जैसे ही मौका मिलता है कि भाग लेते हैं, ठीक है। इनमें नेग्लिजिबल फोर्स होती है अट्रैक्शन के लिए। अब हम ना आगे चलें तो आगे क्या है, बात करते हैं प्रेशर की। जो गैस है वो कंटेनर पे भी और जो उसके पार्टिकल हैं उन पे भी फोर्स लगाती रहती है। मान लो ये गैस के पार्टिकल हैं, ये कंटेनर है, तो ये एक दूसरे पे भी फोर्स अप्लाई कर रहे हैं और इस वॉल, इसकी जो वॉल है कंटेनर की, उन पे भी फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। इस फोर्स की वजह से प्रेशर जनरेट होता है। प्रेशर, इसे हम क्या बोलेंगे, जो फोर्स ये अप्लाई कर रहे हैं ये प्रेशर होता है। अब एटमॉस्फेयर गैस है वो डिफ्यूज कर जाती है, डिफ्यूज कर जाती है। कभी भी एक, जैसे यहाँ पे ऑक्सीजन है तो यहीं पे रहेगी, नहीं रहेगी, वो थोड़े टाइम के बाद हमसे थोड़ा दूर चली जाएगी और दूसरी जो ऑक्सीजन है हमारे पास आ जाएगी या और भी गैसेस हैं पास आ जाएंगी, और ये डिजोल्व भी कर सकती है वाटर में। अब वाटर में डिजोल्व से क्या मतलब है, जैसे वाटर बॉडी जो होती है उसमें आपको बहुत सारे ऑर्गेनिज्म मिलेंगे, जैसे कि फिशेस हैं हमारी, और भी इंसेक्ट वगैरह, इंसेक्ट उसके सरफेस पे आपको नजर आते हैं। इंसेक्ट की तो बात नहीं करेंगे इधर हम, जो भी वाटर में रहने वाले स्पीसीज होती हैं, जितने भी फिशेस हैं, फ्रॉग वगैरह हैं, ये सब क्या करते हैं, उसमें क्या करेंगे, जो भी कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होती है और ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है उसी को यूज़ करते हैं या फिर वहीं पे अपनी गैस छोड़ देते हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि वाटर में डिसॉल्व हो सकती है ऑक्सीजन, तभी तो उनकी रेस्पिरेशन चल पाती है। अब एक एक नंबर में आपसे एक और बात पूछ सकते हैं कि लिक्विड पेट्रोलियम गैस और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस पूछ लेंगे, एलपीजी की फुल फॉर्म क्या है, सीएनजी की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेट की बात करते हैं, प्लाज्मा। प्लाज्मा क्या है, सुपर एनर्जेटिक है, सुपर एक्साइटेड है। सुपर एनर्जेटिक मतलब ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करता है, सुपर एक्साइटेड मतलब जल्दी रिएक्ट कर जाता है। रिएक्ट करने के पीछे रीज़न क्या है, आप इधर देख रहे होंगे कुछ पॉजिटिव चार्ज नजर आ रहे हैं, कुछ नेगेटिव चार्ज नजर आ रहे हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो में भी हेल्प करते हैं। जब आप टेंथ क्लास में पढ़ेंगे तो देखेंगे कि ये कैसे हेल्प करते हैं, ठीक है। अब हम बात करें फ्लोरिसेंट ट्यूब की या फिर नियॉन साइन ट्यूब की। फ्लोरिसेंट ट्यूब में हीलियम गैस होती है और भी कुछ गैसेस होती हैं। नियॉन साइन ट्यूब में नियॉन गैस होती है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत कॉमनली पूछा जाता है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कि कौन सी गैस होती है फ्लोरिसेंट ट्यूब में या फिर नियॉन साइन ट्यूब में, ठीक है। उसके बाद ये चार्ज जनरेट कर देती है, उसकी वजह से जो बल्ब है हमारा या फिर ट्यूब है वो ग्लो करते हैं। अगर हम बात करें सन की या फिर स्टार की, ये भी प्लाज्मा की प्रेजेंस की वजह से ही ग्लो करते हैं और इनका कलर जो है डिपेंड करता है कि नेचर गैस का क्या है, कौन सी गैस है। और ज़्यादा टेम्परेचर होने की वजह से ही एक्चुअल में ऐसा होता है कि ये ग्लो कर पाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम, देखिए इधर ये चारों को कंपेयर कर सक किया गया है। यहाँ पे पार्टिकल आपको क्लोज क्लोज दिखाए गए हैं, यहाँ पे पार्टिकल आपको थोड़ा दूर दिखाए गए हैं, यहाँ पे और दूर दिखाए गए हैं, यहाँ पे पार्टिकल तो दूर है ही, प्लस आपको मेन क्या है यहाँ पे चार्ज दिखाए गए हैं, ठीक है, ये इधर मेन है। अब लास्ट रह जाता हमारा Bose-Einstein condensate, ये भी एक स्टेट है Matter की जो कि फिफ्थ है। 1920 में इसको डिस्कवर किया गया था। सत्येंद्रनाथ बोस और अल्बर्ट आइंस्टीन दो साइंटिस्ट थे जो कि इंडियन थे, उन्होंने इसको डिस्कवर किया था। और 2001 में नोबेल प्राइज भी दिया गया है इसके लिए। वो यूएसए के साइंटिस्ट थे, उन्हें दिया गया एरिक ए कॉर्नेल और वॉल्फगैंग कैटर्ल एंड तीसरा कौन थे, ई विमेन। ये तीनों कहाँ के थे, यूएसए के थे। इसमें क्या होता है, लो डेंसिटी, लो डेंसिटी मतलब जिस गैस के पार्टिकल बहुत ज़्यादा दूर है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा दूर है, उनको कितनी लेस डेंसिटी है इसकी, hundred thousand time less density है, हंड्रेड थाउजेंड डेंसिटी लेस है जो कि हमारे एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है गैस, उससे उसको क्या किया गया, कूल कर दिया गया, लो टेम्परेचर कर दिया गया, जिसकी वजह से ये आपको कुछ ऐसी नजर आएगी। देखो ये आर्टिफिशियली तैयार की गई है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो कर दिया गया तो ऐसी आपको ये नजर आएगी। ये हमारी फिफ्थ स्टेट थी जो प्लाज्मा की थी। अगर आपको पसंद आया तो आप TELEGRAM, इंस्टा, TWITTER या फेसबुक पेज है, इधर मुझे फॉलो कर सकते हैं ताकि आपको आगे की वीडियो और अपडेट्स मिल सके। Thanks for watching.